नमस्कार प्रिय साथियों, दोस्तों, एक बार फिर आप सभी का मैं स्वागत करता हूं अपने चैनल पर। आज करीब करीब डेढ़ महीने बाद, दो महीने बाद मैं एक नए वीडियो के साथ हाजिर हूं। दोस्तों, आप लोग बहुत प्यार दे रहे हैं मुझे, मेरी वीडियोस को अच्छा लगा आपका इंटरेस्ट जान करके, और मेरा दायित्व बन जाता है कि मैं आपको अच्छी से अच्छी चीज़ें पेश करूं, बताऊं। दोस्तों, अभी मैं जो बिजी था, एक दूसरा चैनल मेरा है, तो आप ध्यान दीजिएगा, मैं उस पर लिख भी देता हूं, Astrologer Sanjeev Sharma. आप इस वीडियो को जब देखेंगे तो मैंने एस्ट्रोलॉजी के नए नए वीडियोस बनाए हैं, उनको आप देखिएगा। अगर आपको कभी भी कुछ दिक्कत है मेरे इस चैनल को एक तो सब्सक्राइब कीजिए और आपकी कुंडली बिल्कुल फ्री बना दी जाएगी, आपको कंसल्टेशन फ्री मिलेगी इकतीस जुलाई तक। आप अपनी कोई भी प्रॉब्लम, कोई भी आप मेरे से शेयर करना चाहें कर सकते हैं उस चैनल पर। और अगर मैं WhatsApp नंबर की बात करूं तो दो नंबर हैं, ये एक नंबर है और एक नंबर है आपका, ठीक है दोस्तों, ये दो नंबर हैं, इन पर आप अपनी जानकारी भेज सकते हैं और हमें आप मेल भी कर सकते हैं। ठीक है दोस्तों, आप ये पूरा चीज़ें नोट कर लीजिएगा। अब हम बात करते हैं जिस चीज़ पर ये वीडियो मैं बना रहा हूँ। दोस्तों, SURYA GRAHAN 21JUNE 2020 को ये SURYA GRAHAN लगने वाला है। सदी का सबसे बड़ा ग्रहण है और कल अमावस्या है 21 जून को। और ये ग्रहण आप ये समझिए कि 90% जो है सूरज को ग्रसित करेगा। तो ये ग्रहण उस समय अब लग रहा है जिस समय कोरोना काल है, वैसे ही ये अच्छा काल नहीं है। पूरे ब्रह्मांड में एक फ्रस्ट्रेशन, एक अजीब सा डिप्रेशन छाया हुआ है जिस समय ये ग्रहण होने जा रहा है। तो कहीं ना कहीं इस ग्रहण के उत्तम रिजल्ट तो नहीं मिलेंगे, लेकिन उनसे जो इसके रिजल्ट ख़राब मिल रहे हैं उनसे बचा जा सकता है। तो आइए पहले तो चर्चा करते हैं। सदी का सबसे बड़ा ग्रहण है ये। बृहस्पति और शनि इस समय मकर राशि में हैं। बृहस्पति यहाँ नीच के होकर के बैठे हुए हैं और शनि अपनी ही राशि में है। शनि चूंकि ज़मीन से जुड़े हुए हैं तो यहाँ ज़मीन से रिलेटेड कुछ चीज़ें, कुछ प्रॉब्लम आ सकती है जो ये युति बनी हुई है ब्रह्मांड की इस समय। और मृगशिरा नक्षत्र में ये ग्रहण लगेगा और रविवार को अमावस्या का दिन है, 10 बजे से लेकर के 2:30 बजे तक आप ध्यान दीजिए, मोटा-मोटा ये ग्रहण रहेगा।
ये बहुत सारे देशों में देखा जाने वाला ग्रहण है। अगर हम थोड़ा सा बात करते हैं कि इस पर्टिकुलर ग्रहण के दोष क्या हैं, क्या क्या प्रॉब्लम आएंगी, तो सबसे पहले तो मैं बात करता हूँ कुछ हमारे ब्रह्मांड में क्या क्या हो सकता है। आप आपदाएं आ सकती हैं, प्राकृतिक आपदाएं, भूकंप आ सकते हैं, दुर्घटनाएं हो सकती हैं, जिसमें वायुयान दुर्घटनाएं, कुछ रेल दुर्घटना भी हो सकती है। ये अभी इन बीच ही अगर हम ध्यान दें इक्कीस जून से लेकर के दस जुलाई के बीच में कुछ ऐसा घटित हो सकता है। देशों में युद्ध की स्थिति बन सकती है। और आप ये ध्यान दीजिएगा कि हम कम से कम इतना ज़रूर ध्यान रखें, सभी हिंदुस्तानी इस ग्रहण में दान जरूर करें। और दान के लिए ज़्यादा बहुत नहीं करना, अपनी सामर्थ्य के अनुसार आप दान कीजिए। आप एक दो किलो गेहूं लेकर के अपने ऊपर से उतार लीजिए, गुड़ ले लीजिए, कुछ और सामग्री ले लीजिएगा आप जो घर में हो, आपके चौलाई हो, ठीक है दोस्तों, आटा हो, चावल हो, इनको आप उतार कर रख दीजिए और किसी फोर्थ क्लास एम्प्लॉय या किसी भिखारी को दान कर दीजिए, किसी गरीब को दान कर दीजिए, ताकि उसके घर भी दो रोटी का इंतजाम हो सके। क्योंकि दोस्तों हम कुछ दान करेंगे तभी इन गरीबों के चूल्हे भी जलेंगे, क्योंकि ये काल ही ऐसा है जिस समय सब धंधे ठप हैं। तो यहाँ दिल खोल करके दान करने वाली बात है, उसको ज़रूर कीजिएगा। अब सावधान रहें वो लोग जिनकी कुंडली में केमद्रुम दोष है, ग्रहण दोष है, गुरु चांडाल दोष है, अमावस्या दोष है, पितृ दोष है, विष योग है शनि चंद्र का। मैं बता दूं, केमद्रुम दोष जब चंद्रमा अकेला हो, मेरे दूसरे चैनल पर जब आप जाएंगे वहाँ सारी वीडियोज इस तरीके से आपको मिलेंगी, वहाँ से आप नॉलेज ले सकते हैं, उन वीडियोज़ को देखिए। या अभी अगर आपके पास टाइम नहीं है तो ज़रूर किसी अच्छे पंडित से सलाह लें, दिखाएं, उनसे बात करें। तो ग्रहण दोष की मैं बात कर रहा हूँ, गुरु चांडाल बृहस्पति और राहु की वजह से बनता है। जब ये दोनों ही एक खराब स्थिति में हों, दोनों ही इस तरीके की स्थिति में पीड़ित अवस्था में हों, तब ये गुरु चांडाल दोष जो है बहुत भयानक हो जाता है। ऐसी अमावस्या दोष की बात मैंने की है, पितृ दोष की बात की और शनि चंद्र से बनने वाले विषयोग की बात की। अगर शनि और चंद्रमा दोनों ही खराब स्थिति में बैठे हुए हैं किसी जातक के, तो दोस्तों ध्यान दीजिएगा, इस समय अकेलापन, कुछ प्रॉब्लम जिन लोगों को है वो ज़रूर अपनी कुंडली चेक कराएं और फ्रस्ट्रेशन के इस दौर से बचें। स्पेशली जो बड़े सेलिब्रिटीज़ हैं वो ध्यान दें, अगर मेरी वीडियो देखते हैं, देख रहे हैं, तो वो ज़रूर इन चीज़ों से बचें, अकेलेपन से बचें, अपने दोस्तों से बात करते रहें, किसी तरीके की ईगो दिमाग में ना पालें, किसी तरीके के ओवर एक्सपेक्टेशन में ना जिएं, वो डाउन टू अर्थ होकर के रहें, क्योंकि इस समय अपने को बचाना है हमें केवल, और बचा हम तभी पाएंगे दोस्तों जब कुंडली का सही विश्लेषण करा पाएंगे। तो ध्यान दीजिएगा, आप इन चीज़ों को लेकर के किसी जानकार पंडित के पास ज़रूर अपनी कुंडली रीड कराएं और इन दिनों में आने वाले कम से कम दो तीन महीने आप हंसते खेलते रहिएगा, अपनी एक्सपेक्टेशन का दायरा थोड़ा कम कीजिए, अपने बच्चों को टाइम दीजिए और जो बच्चे हैं अपने माता पिता से खुल करके अपनी प्रॉब्लम्स को बताएं ताकि उनका सोल्यूशन टाइम रहते निकाला जा सके। क्योंकि देखिए, अभी इंडस्ट्री के एक बहुत होनहार कलाकार सुशांत सिंह राजपूत ने सुसाइड किया, पता नहीं वो इस तरीके की स्थितियां कैसे बनी। हालांकि मैंने अपने वीडियोस में इस चैनल पर पूरा डिस्क्राइब किया है, उसको आप देख सकते हैं। लेकिन ईश्वर ना करे कभी किसी की लाइफ में ऐसी घटना घटे, क्योंकि पूरा घर ऐसी चीज़ों को लेकर के तबाह हो जाता है। एक बच्चे से जो एक्सपेक्टेशन होती है, जितना हम उस बच्चे को पल पल करके उसको परवरिश उसकी करते हैं और वो अचानक हमारे हाथ से चला जाए तो उस दुख की सीमा, उस दुख की पीड़ा का अंदाज़ा नहीं लगा सकता, लगा सकते कोई भी। भगवान उनकी आत्मा को शांति दे, उनके परिवार को इस दुख को सहने की शक्ति दे। मेरी पूरी पूरी श्रद्धांजलि सुशांत सिंह राजपूत के साथ है और मैं ईश्वर से यही दुआ करूंगा कि वो उस स्वर्ग में भगवान उनको एक अच्छा अलग जगह दे, क्योंकि वो बहुत ही अच्छे व्यक्तित्व के, बहुत ही अच्छे प्रतिभा के धनी रहे थे। तो दोस्तों, इन्हीं शब्दों के साथ मैं अपनी वाणी को विराम दूंगा और आप मेरा चैनल देखते रहें और इस चैनल को भी ज़रूर देखें, सब्सक्राइब करना ना भूलें ताकि आपको अच्छी अच्छी वीडियोज़ देखने को मिलती रहे। इन्हीं शब्दों के साथ नमस्कार, जय गुरुदेव। सावधान रहें, सतर्क रहें, अपने बच्चों का ध्यान रखें, अपनों का ध्यान रखें, इस ब्रह्मांड का ध्यान रखें, दुआएं करते रहें, सब अच्छा हो, सब बढ़िया हो। ओम शांति, जय गुरुदेव।